Car wash centre या कार वॉशिंग वर्कशॉप, ये एक ऐसा बिजनेस है जिसमें सिर्फ एक आपको अपना स्टोर ओपन करना है एंड इसमें ग्रोथ अनलिमिटेड है। चूंकि एक से दो और दो से दो सौ होते हुए टाइम नहीं लगेगा, क्योंकि इस बिजनेस में आगे बढ़ने का एक सबसे बड़ा जो ऑप्शन मिलता है आपके लिए वो है फ्रेंचाइजी ऑप्शन। यानी कि आप एक अपना स्टोर ओपन करिए, उसको सक्सेसफुली रन कराइए एंड फ्रेंचाइजी देते हुए आप अपने बिजनेस को अनलिमिटेड ग्रोथ आप कर सकते हैं। ऐसे ही सारी कंपनियों ने किया, आपको एक स्टोर ओपन करना है और आगे बढ़ना है। इस वीडियो को ध्यान से देखना अगर जिंदगी में आगे बढ़ना है तो। Car wash सेंटर, सबसे पहले तो car wash का क्या स्कोप है। भारत एक मिडिल क्लास का देश है एंड मिडिल क्लास का सबसे जो बड़ा ड्रीम होता है वो होता है बाइक के बाद कार लेना। एंड दोनों ही चीज ऐसी हैं जो कि car wash के एम्बिट में आती हैं, यानी कि आप दोनों ही काम आप कर सकते हैं, बाइक भी क्लीनिंग कर सकते हैं, car wash का भी काम आप कर सकते हैं। कारों की जो अगर मैं संख्या की बात करूं तो अभी पूरे ऑल ओवर इंडिया में ये करोड़ों के आसपास में है, बाइक भी उसी रफ्तार में है, यानी कि स्कोप एकदम अच्छा है। एंड पर डे यहाँ पे लाखों लोग अमीर हो रहे हैं, तो अलग बात है गरीब भी हो रहे हैं, बट अभी मैं काम की बात करता हूँ तो लाखों लोग अभी आप अमीर भी हो रहे हैं। उस केस में जो कार है, कारों की बिक्री भी उसी तरीके से हो रही है, तो जो स्कोप ऑफ वर्क है वो बना ही रहेगा हमेशा। एक चीज़ ध्यान देने वाली बात है, अगर आप कार वर्कशॉप या कार washing सेंटर आप ओपन करने जा रहे हैं तो आपको लोकेशन बड़ा समझदारी से चुनना होगा, क्योंकि अगर आपका लोकेशन ठीक ठाक नहीं आपने चुना तो आपका बिजनेस डूब जाएगा, बर्बाद हो जाएगा। पहला चीज़ मैंने आपको बता दिया, इसी पे आपको गौर करना है। लोकेशन अगर मैं बात करूं किस टाइप का लोकेशन आपको चुनना चाहिए, कितना एरिया और स्पेस लेना चाहिए। देखिए इसमें जो आपका एरिया स्पेस होगा वो हार्डली हज़ार स्क्वायर फीट से लेके 1500-2000 स्क्वायर फीट तक का आपको स्पेस चुनना है। बात की जाए कि कैसा एरिया आपको चुनना है, तो आप एरिया में दो तरीके का एरिया चुन सकते हैं। सबसे पहला तो आप वैसे एरिया को पकड़िए जहां पर बहुत बड़ा सोसाइटी हो, बहुत अच्छा खासा पॉपुलेशन हो, तो वहां पर क्या है कि गाड़ियां बहुत होती हैं, वहां पर लोगों को car wash का सर्विसेज चाहिए होता है, राइट। जैसे गुड़गांव, नोएडा, पुणे, इस तरीके का जो भी सोसाइटी वाली जगहें हैं आप वहाँ को स्पेस के तौर पे आप चुन सकते हैं। पहला हो गया। दूसरा हो गया इसमें पेट्रोल पंप। पेट्रोल पंप के पास में भी उसके किनारे में इतना स्पेस होता है कि आप गाड़ी का क्लीनिंग कर सकते हैं। एंड पेट्रोल पंप के पास अगर आपको जगह मिल जाए तो इसका एडेड एडवांटेज ये है कि पेट्रोल पंप के पास रहेगा तो सारे लोग जान जाएंगे कि अच्छा यहाँ पे क्लीनिंग होती है, तो आपको वर्ड टू माउथ का पब्लिसिटी वाला जो सुविधा है वो यहाँ पर आपको मिल जाएगा। इस तरीके से आपको स्पेस को चुनना है। बहुत ज़्यादा घनी आबादी वाले प्लेस से थोड़ा बचना है, क्योंकि वहाँ पर आपके गाड़ी को खड़ा करने के लिए स्पेस शायद ना मिले। अदरवाइज अगर मिल रहा है तो आप बेशक ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि जितना ज़्यादा अच्छा पॉपुलेशन वाला एरिया रहेगा उतना ज़्यादा आपको वहाँ पे काम मिलेगा। पहला नंबर जो पॉइंट था वो मेरा यही था, आपको एरिया एंड स्पेस आपको चुन लेना है। दूसरा नंबर इसमें बात आता है कि आप कार वॉशिंग में किस तरीके का car wash करेंगे। देखिए बेसिकली car wash में एक्सटीरियर क्लीनिंग आता है, जिसमें गाड़ियों की जनरली बाहर की धुलाई की जाती है और मैक्सिमम नंबर ऑफ पर्सन यही लोग करवाते हैं। दूसरा इसमें आता है इंटीरियर क्लीनिंग, जिसमें इंटीरियर का सारा वैक्यूम क्लीनिंग होता है, वो चाहे रूफटॉप का एरिया हो गया, या सीट हो गया या नीचे का हो गया या डैशबोर्ड क्लीनिंग हो गया, ये सारा चीज़ इंटीरियर में आ गया। इंटीरियर क्लीनिंग प्लस पॉलिशिंग, ठीक है। इसमें आपको देखिए पैकेज निकालना होगा, एक्सटीरियर क्लीनिंग का अलग दाम, exterior cleaning plus interior cleaning का अलग दाम, exterior cleaning plus interior cleaning plus polishing उसका अलग दाम। अब जब आप काम शुरू करेंगे ना तो आपको खुद दिमाग लग जाएगा कि इस तरीके से काम करना है। मैं आपको एक लमसम आइडिया दे रहा हूँ कि इस तरीके से आप प्राइस को वेरी कर सकते हैं। तो सर्विसेज तो आपको यही देना है, इंटीरियर एक्सटीरियर पॉलिशिंग, ये सारी चीज़ें। वहीं अगर आपके पास मैकेनिक है तो आप मैकेनिक का भी काम आप इसमें चाहें तो करवा सकते हैं, अदरवाइज जनरली यही काम आपको करना है। नेक्स्ट इसमें आता है मशीन हम कौन सा लें। मशीन देखिए कौन सा लेना पड़ता है। सबसे पहले तो इसमें क्लीनिंग करने के लिए जो मेजर मशीन लगता है वो हो गया आपका हाई प्रेशर जेट मशीन। ये नॉर्मल वाला नहीं चाहिए, यहाँ पर आपका बड़ा सा पंप लगा हुआ होता है, जैसा कि अभी आप वीडियो में देख रहे हैं, इसी टाइप का एक पंप लगेगा और तब गाड़ी का क्लीनिंग करने के लिए वो हाई प्रेशर बनता है। पहला नंबर वो मेजर मशीन हो गया। दूसरा इसमें आता है आपका वैक्यूम क्लीनर, तीसरा हो गया इसमें हैंड स्क्रबर मशीन, चौथा हो गया इसमें आपको वेरियस टाइप के chemical, shampoo, cloth, cleaning pad, car polish के लिए आपको केमिकल चाहिए होंगे। तो ये सारी चीज़ें आपको मशीन एंड इक्विपमेंट में लगेंगे। बात करते हैं कि इसमें वन टाइम इन्वेस्टमेंट कितना आएगा। तो मशीन का दाम ले लें, स्टाफ का सैलरी, रेंट, ये वो सारी चीज़ें अगर मैं मिला लूँ तो वन टाइम का जो इन्वेस्टमेंट आएगा वो लमसम आपका दो से तीन लाख रुपया आपका आएगा। <laughs> देखिए दस लाख भी आप कर सकते हैं, ये आपके ऊपर है, लेकिन मैं आपको इतना कम इसलिए बोला चूंकि आपको इतना कम में ही शुरू करना है, ज़रूरत से ज़्यादा लग्जरी इसमें नहीं दिखाना है आपको, कोई फ़ायदा नहीं है, एकदम फ़ायदा नहीं है। कम दाम में ओपन आप करोगे, एक स्टोर आपका चल गया और आगे जाके आप फ्रेंचाइजी रूट से आगे बढ़ेंगे। एक ही स्टोर में ज़्यादा आपने इन्वेस्टमेंट कर दिया तो फिर अगले बार में आपके पास फंड का शॉर्टेज पड़ जाएगा, तो कॉस्टिंग आपको ये आएगा। नेक्स्ट अगर इसमें बात करी जाए कि क्या आपको प्रॉफिट आएगा, इस बिज़नेस में प्रॉफिट बहुत ही शानदार है, चूंकि इसमें जो भी आपका खर्चा जाएगा वो बेसिकली इसमें बिजली का बिल यानी कि इलेक्ट्रिसिटी बिल लगेगा। सेकंड इसमें आता है स्टाफ का सैलरी, एंड तीसरे नंबर पे इसमें आता है आपका वाटर का बिल। अगर आप नोएडा गुड़गांव जैसे शहरों में हैं तो, अदरवाइज अगर पटना जैसे जगहों पे तो वहाँ तो वाटर पे बिल भी आपको नहीं आना है। और थोड़ा बहुत आपको इन्वेस्टमेंट लगेगा केमिकल का, चूंकि थोड़ा सा शैम्पू डालना है एंड पूरा का पूरा एक बाल्टी आप केमिकल बना सकते हैं। तो इस तरीके का मार्केट में केमिकल है। सो मेजर इन्वेस्टमेंट आपको कहाँ लग गया आप जान रहे हैं। तो उसी तरीके से आपको स्टाफ को अपॉइंटमेंट भी करना है, मशीन भी आपको वैसे ही रखना है। अगर मान लीजिए कि आपने दो टीम बना के काम करने का सोचा, वो आपको दो दो लेना पड़ेगा हर चीज में। तो ये आपको तय करना है कि आप स्टार्टिंग में किस लेवल में ओपन करने जा रहे हैं। प्रॉफिट मार्जिन की बात करें तो प्रॉफिट मार्जिन इसमें काफी अच्छा है, लगभग आपको पचास परसेंट से लेके साठ परसेंट, सौ परसेंट तक का इसमें मार्जिन आपको मिल जाता है।
इसके अलावा भी मैंने वेरियस टाइप के ब्रांड्स के वीडियोस बना दिए हैं, आप चैनल पे जाके जरूर देखें। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट मुझे बताइएगा। फिलहाल वीडियो में इतना ही। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much, take care, bye bye.